जहिन दोस्तो तो आज हम देखेंगे सेट नमबर 53 को अपनी 5000 प्लस MCQ मेरेथान सीरीज को तो दोस्तो लेक्चर की PDF के लिए आप टेलिग्राम गुरूप को जोइन कर सकते हैं कि दिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब दर चैनल तो दोस्तो आज क्या है बस हम पांच को देखेंगे अपना तो आप वीडियो को पॉस्ट करके को अटेंप्ट कर सकते हैं तो पहला सुल्तान इन ब्रीफ बट फियर्स वार इन 1799 दस पूटिंग एन एंड टू दी मैसूर इस्टेट इन इस कंटेक्स्ट विच ऑफ द फॉलंग वर्दी कॉंसिक्वेंस ओफ दिस वार तो दोस्तों यहां पर क्या कि आप देखो यहां पर कह रहा है यह टीपू सुल्तान के बारे में बात कर रहा है और यहां पर अंग्रेजों के बारे में बात कर रहा है तो यहां पर कहें कि हम इस तरीके से समझेंगे आपने हमने सबसे पहले देखा था जैसे डैली सल्तनत इंडिया में आती है फिर उसके बाद में क्या है मुगल एंपायर इंडिया में आता तो देली सलतनत से पहले कहाए कि हम धे अपनी एंचेंट हिस्ट्री में देखा था और हम कहा सकते है कि मीडाइवल हिस्ट्री में देखा था कि जो तमिल नाडु वाला Battle of Tahlequota होती yogurt तो विजयनघर empire का है खतम यानिके एक तरीकसे खात्म हो जाता यानिके विजयनघर empire का पतन हमको देहने को मिलता है तो यह सारी चीजे हमको देखने को मिलती है फिर जैसे 500न विजयनघर empire तूट जाता है न तो इसके बाद में क्या देखने को मिलता है छोटे छोटे किंग्डम एक तरीके से बिखर जाते हैं तो यहां पर कहाई कि एक इसके अंदर में होती है वुडियार डाइनेस्टी तो यह जो वुडियार डाइनेस्टी ना एक तरीके से हिंदू रूलर हुआ करते थे तो इस वुडियार डाइनेस्टी के राजा जैसे चिक्का कृष्णा राया चिक्का कृष्णा राज तो एक तरीके से क्या कि यह राज करते हैं तो अब इसके अंदर में क्या होता है कि आप देखते हो कि यह वुडिया डाइनस्टी के राजा होते हैं तो धीरे धीरे आगे चल करके इसके अंदर में दो ब्रदर्स होते तो जब दो ब्रेदर सोते हैं तो आगे चल करके आपने पढ़ा होगा कि जो एक तरीके से टीपु सुल्तान का बाप होता है तो हैधर अली क्या है? एक तरीके से होर्समैन के रूप में इस वुडिया डाइनेस्टी के अंदर में काम करता है और फिर धीरे धीरे एक तरीके से Heather Ali क्या है power को seize कर लेता है और यहां पर अपने आपको एक तरीके से क्या है वो अपने आपको एक तरीके से क्या है इसका मतलब एक तरीके से यहां पर dynasty को वो खुद बना लेता है तो यह सारी चीजे होती है तो अब यहां पर क्या है कि हम देखेंगे कैसे आगे की कहानी चलती तो 1757 में क्या होता है आपने देखा बैटल ऑफ प्लासी लड़ी जाती है 1764 में बैटल ऑफ बकसर लड़ी जाती है फिर उसके बाद में और यहां पर कहें कि जो इंग्लिश है इंग्लिश और यहां पर जो टीपू सुल्तान है और एक तरह की से हैदर अली है तो इनके साथ म 1792 के बीट में फिर 1799 में यह लड़ाई लड़ी जाती है तो दोस्तों आप ऐसे समझो यह क्या है कि यह हमारा फिर से हो गया इंडिया का मैप तो हमने देखा देखो यहां पर क्या कि प्लासी जो है एक तरह से बंगाल में फिर बैटल ऑफ बकसर जब लड़ी जाती है यहा हैदर अली जीच जाता है और यह पहला ऐसा रूलर होता है अभी तक का जिसने इंगलिश को यानिके अंग्रेजियों को हराया तो यहां पर क्या है एक तरीके से मदरास होती है तो यहां पर क्या कि त्रीके से आज का चैन नहीं जो है ना वो मदरास है तो treaty of मदरास होती है यहाँ पर फिर 1780-1784 में second anglomisor war होता है तो यहाँ पर कहा कि 1780-82 तक क्या है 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 घ्दर अली लड़ाई लड़ता है और इसमें हैदर अली की मिर्ट्टी हो जाती है फिर 1782-84 के बीच में यहाँ पर कहा है टीपू सुल्तान यहां पर इसकी जीत होती है और यहाँ पर जो इं sitzen बिजाम और मराथा साथ आ जई पहले वाले यद्यमम और म अंगजिजों के साथ थे अब यहाँ पर तीसरी लड़ाई लड़ाई तो यहाँ पर क्या होता है कि ट्रीटी ओफ मैंगलोर होती है तो आप मैंगलोर देखोगे यह इस तरीके से काया करनाट का वाली रीजन में तो हम कह सकते कि एक तरीके से यह बिल्कुल सीधी लाइन में जाती है तो ट्रीटी ओफ टीपू सुल्तान की एक तरीके से capital होती है है ना तो treaty of sharing पतनम होती है तो इसके अंदर में टीपू सुल्तान के उपर में क्या होता है बहुत जादा एक तरीके से harsh rules रखे जाते है इसके अंदर में तो इसके अंदर में जब टीपू सुल्तान हार जाता है तो इसमें से आधा म रुपए वो इमीडियेटली तुरंत रिलीस करा जाता है और यहां पर आधा एक तरीकी से जो हाफ पैसा बच जाता है इससे बोला जाता है कि आप इंस्टॉलमेंट में क्या है हमको पैसे दे सकते हो तो यह चीजे हुई अब यहां पर जो दो बच्चे थे यानिके टीपू सुल्तान के एक तरीके से भीया इनको भी अपने पास यानिके होस्टेज बना लिया जाता अंग्रेजों के द्वारा तो यह सारे प्रावधान रख बच्यों जाती है और यहां पर एक तरीके से जोoug माईसूर रहना एक तरीके से क्या है इसके ऊप़र तो अभी यहां पर जोस्तारासा ना 2nd Anglo Mysore War तो उस टाइम पर जो Governor General था वो Warren Hastings था और यहां पर जो 3rd Anglo Mysore War था वहां पर था Lord Cornwallis और यहां पर 3rd वाली यानि के 4th वाली में थी Lord Wellesley एक तरीके से Governor General तो दोस्तों ये वाली सारी चीजे हमने एक तरीके से अपना बेसिक को जाना अब इसकी statement को पढ़ेंगे तो यहां पर टीपू सुल्तान के बारे में बोल रहा और यहां पर 1799 वाली यानि के जो हमने देखा इसके अंदर में टीपू सुल्तान केल्ड हो जाता है मर मार दिया जाता है और यहां पर तो दोस्तों यहां पर मराथा एंपायर भी तो था जो साथ में था तो यह statement गलत हो जाएगी क्योंकि इसने मराथा एंपायर का नाम नहीं लिया साइकेंड इस्टेटमेंट कर रहा है माईसूर वोज री इस्टोर्ड टूदी डिसेंडेंट ओफ दी ओरिजिनल राजाज फ्रॉम हैदर अली सीज्ड पावर तो यह statement भी ठीक हो जाएगी थर्ड कह रहा है सबसी डारी अलाइन्स वास इंपोज ओन दन्यू माईसूर इस्टेट तो दोस्तों यह statement भी ठीक हो जाएगी तो जो हमारा जो वुडियार डाइनस्टी है वो आज भी जीवीत है जबकि इंडय के अंदर में जो राज़ शाही तंत्र है वह Mister कर द prix लेकि निहाँ पर कया कि एक तरीके से जैसे विजह नगर से is अपर कर लेता difí, जो जो वजह नगर एंपाईर की महराणी होती मोती न तो यह बच राजा क्या करता है इस महारानी के इस से कहता है अपने सैनिकों को भिजवाता है कि अब आप क्या है ये सारे जेवर हमें दे दो अब ये सरकार की संपत्ति हो गया है तो रानी मना कर देती है तो यहां पर क्या होता है वो रानी शराप दे देती है कि भाई सब जैसे तूने मे में किसी भी लड़के का जनम नहीं हुआ लेकिन तो यानि के 400 साल से ऐसा माना जाता है कि इस डाइनेस्टी को शराप लगा लेकिन अपसे 4-5 साल पहले क्या है यह एक लड़का मतलब इनके घर में जनम लेता है और उसकी एक तरीके से क्या है फिर वह मतलब आगे का एक तरीक मतलब इसकी अब अपना यहां पर second question को देखेंगे तो यहां पर second question आ रहा है वह UN CCD से ले करके आ रहा है तो दोस्तों यहां पर पहले basic को जानेंगे तो आपने देखा कि 1992 के अंदर में तो दोस्तों 1992 में क्या होता रियो अर्थ समिट होती है तो यह ब्राजील की तो यहां पर यह निकला और दोस्तों यह लीगली बाइंडिंग ट्रीटे अगर किसी देश ने यह रैटिफाई कर ली तो उसको अपने देश के अंदर में कानून बनाना होगा और यहां पर जो भी प्रावधान लेकर के लाए जाएंगे वह फोलो करने होंगे तो अभी यान जान तो यहां पर जो कोप 15 यानि के इस साल की जो 2022 की मीटिंग हो रही है इस UNCCD की वो कोईट डी आइवरी के अंदर में हो रही है तो यह क्या है कि थोड़ा सा बेसिक जाना अब इसके क्वेश्चन को पढ़ेंगी कह रहा है तो पहला स्टेटमेंट के रहा है फिप्टिंथ कॉंफरेंस ऑफ दी पार्टी कॉप 15 यहां पर कहें कि यूपी एसी में प्रिलिम्स इसी तरीके के क्वेश्चन पूछता जो चीज़े न्यूज में रहती है तो याद रखना है करन्ट अफेर्स का क्वेश्चन है और अब पर सैकेंड के रहा है तो दोस्तों यह भी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी इस साल की जो थीम है वो हमारी लैंड लाइफ लेगेसी फ्रॉम इसकेर सिटी तो प्रोस्पेरिटी तो दोस्तों यह हमें क्या कि याद रखने वाली चीज़ है अब थर्ड कह रहा है कि इस दा सोल legally binding international agreement to address desertification तो दोस्तों यह बिल्कुल ठीक है हमारा land degradation से होने से रोकता है और आपको पता होगा कि जो इंडिया का target है वो 2030 तक एक तरीके से कहा है कि कुछ 30% के आसपास क्या है land degradation होने से रोकेगा और कुछ upliftment करेगा इसके अंदर में तो यहाँ पर कह रहा है कुछ statement ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर कहा है कि जैसे हमने इससे पहले भी देखा कि जो एक तरीके से भारत मुनी की नाट्य शास्त्र है एक तरीके से वो यहाँ पर definition दे करके बताती है music के बारे में और यहाँ पर कहा है कि जो पहला एक तरीके से कहा है कि हमको dance है music जो वैदिक time से देख देखने को मिलती है तो इसके अंदर में इतने सारे रीजिनल डांस है तो यहां पर इसकी कोई ट्रिक नहीं बन पाती तो यह क्या है कि हमको क्या कि याद करने पड़ेंगे जैसे धाप डांस का अभी न्यूज में था तो यह क्या है यह ओडिशा का डांस फो में तो इनको क्य से अपना बेसिक से स्टार्ट करेंगे तो आपने देखा हुआ कि गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट लाया जाता है 1935 के अंदर में तो इसके अंदर में बहुत सारे फीचर्स है तो इन में से एक फीचर यह था कि भहिया हम क्या करेंगे इलेक्शन कराइंगे तो इलेक्शन कराइंगे तो यह इलेक्शन कब होएंगे 1937 के अंदर में होएंगे तो दोस्तों यहां पर क्या है 1935 में यह एक्ट लाया जाता है तो जब 1935 में अक्ट लाया जाता है तो अगले ही साल 1936 में कॉंगरेस का लखनाओ के अंदर में सेशन हो कोंग्रेस का तो जब गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट 1935 का कहता है कि इलेक्शन कराएंगे नहरु जी ने अगले साली बोल दी बिल्कुल आप कराऊगे तो हम लड़ेंगे इलेक्शन तो इलेक्शन लड़ाई जाती है एक तरीके से ग्यारा प्रोविंस में तो ग्यारा में से आठ प्रोविंस में क्या है कोंग्रेस को एक तरीके से मेजोरिटी बनाती है तीन प्रोविंस में एक तरीके से सरकार नहीं बना पाती तो ये तीन प्रोविंस जैसे पंजाब सिंध और यहां पर बंगाल तो पंजाब के अंदर में जो हमारे आपने देखा हुआ पीजेंट पीजेंट का बहुत इंपोर्टेंट रोल है इसके लिए तो यहां पर टैनेंसी एक्ट वगएरा ले करके आए तो यह सारी चीज है तो दोस्तों अभी आप देखोगे कि एक ना पबना रिवॉल्ट आता है पबना एगरेरियन जली चुछाता है हमने इससे पहले देखा जैसे 1857 की क्रांति होती है तो जैसे लिए तो यह जब लेकर क्या है तो हमने इस तैन फिप्टिननाइन पी DMC UK में पहले बिए连े allay पहुता होчесा अम सभी देखने यानि के एक जमीन पर बारा साल तक काम करेगा तो यहां पर क्या होगा तो उसको ना वो जमीन पर काम करेगा वो उसको मालिक बना दिया जाएगा तो अब जब वो मालिक बन जाएगा अगर बारा साल तक काम करेगा तो इससे क्या होता जमीन दार बहुत जादा परेशान हो ज तो अब यह क्या होता कि जमीनदारी सिस्टम है ना तो यहां पर इस कोश्चन में बात करें गये जमीनदारी सिस्टम की तो अब यहां पर दुबारा से पढ़ेंगे 1937 का एक तरीके से जो कॉंग्रेस का रूल होता 28 मिने का तो कहरा है कॉंग्रेस जो है एबॉलिश कर देती ह जमीनदारी सिस्टम तो दोस्तों यह स्टेटमेंट गलत हो जाएगी क्योंकि आप ऐसे समझो यह क्या है हमारा इंडिया का मैप हो गया तो अब यहां पर जैसे चोटे चोटे एक तरीके से प्रोविंस हो गए तो आठ में क्या है कॉंग्रेस की सरकारतिया पैसे समझो तो अब यहां पर क्या है यह होगए हमारे प्रोविंस उस टाइम जैसे आज की डेट में स्टेट कहते ना तो उस टाइम पर प्रोविंस बोला जाता था तो अब यहां पर क्या है जो एक तरीके से कॉंग्रेस है प्रोविंशल सब्जेक्ट के पर काम कर सकती थी लेकिन यह जो तो दोस्तों यह स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी जैसे हमने भी देखा कि 1859 में टैनेंसी एक्ट लाया जाता तो यहां पर बोला जाता कि जो कोई 12 साल तक काम करेगा तो यहां पर क्या है उस किसान को ओनर दे मरला वो मालिक बन जाएगा तो अब यहां पर क्या है कि एक तरीक राइट देता है तो यह 1859 से चली आ रही थी तो अब यहां पर जब 1937 में कॉंग्रेस की सरकार बनती है तो इन्हों ने क्या करा इन्हों ने बोला अगर कोई किसी जमीन पर 10 साल काम करेगा और यहां पर वो मालिक बन जाएगा और हैरेडिटेरी यहां पर वो सारी चीजे alyst रहेगी तो यहां पर कहunto कि हैरेडिटेरी का और दान तह और टेनेंटी आक्ट का मतलब होता है एक तरीके से जो रंट के उपर क्या है रंट पर काम करतें यह जमीन leader was prosecuted by the madras government for making an inflammatory speech तो दोस्तों ये वाली statement भी हमारी ठीक हो जाएगी तो अब यहां पर क्या है कि जब एक तरीके से Congress की एक तरीके से क्या है प्रोविंस में government होती तो ऐसे ही क्या कि Tamil Nadu के अंदर में एक तरीके से जो Chief Minister बनते हैंने कि सी राज टीगोपलाचारी तो यहां पर क्या कि एक तरीके से एक यूसुफ महरली होता है तो यहां पर क्या कि इसने Britishers के अगेंस्ट में मतलब कुछ ऐसा बोला मतलब एक तरीके से क्या इंफ्लमेटरी स्पीच दी तो जिसकी वज़े से क्या होता है कॉंग्रेस को पसंद नहीं आती है तो इनको एक तरीके से क्या प्रोजीक्यूट करा जाता है तो एक और बंदे होता है ऐसी बिहार के बटा लिया करके तो अब यहां पर क्या कि उनको 6 महीने की वो भी ब्रिटिश के अगेस्ट क्वेशन देखेंगे लास्ट का कह रहा है पबना डिस्ट्रिक्ट वाज दी एपी सेंटर ओफ दी एग्रेरियन अंड्रेस्ट इन इस्ट बंगाल फ्रॉम अठारा सो सत्तर टू 1880 इन दी कंटेक्स्ट कंसिडर दा फॉलॉइंग स्टेट्मेंट तो दोस्तों अभी हमने प स्ट्यूट होता दो आपने यह भी देखा हुआ कि एटिन फिफटी नांगा लाइक्ट ला जाता है गवार्मेट्ट के दोया तो उसके लारा साल तक काम करेगा हईशको क्या है जमीन का मालिक्त बना दिया जाएगा जब जमीन दने बच्चे को भी लगा दिया तो इसको ब परेशान करते हैं यानिके 12 सालों तक इनको काम करने नहीं नहीं देते जब काम नहीं करने देते तो इनको परेशान करते थे इनके मारते थे पीट थे तो इनकी जैसे कैटल्स वगेरा होगी गाय बैस होगी इनको एक तरीके से चुरा लिया करते थे कभी कबार क्या करते थे इनके फसलों में आग वगयरा लगा दिया करते थे मतलब इनका हर तरीके से शोशन करने की कोशिच करते थे तो अब यहां पर क्या होता है कि यह किसान एक तरीके से जो टैनेंट थे ना इनको बहुत गुस्ता आया तो कब तक यह सहन करेंगे तो धीरे धीरे इन्होंने क्या क में जैसे Congress form होती है ना तो 1885 में Commission एक तरीके से आती है तो यहां पर यह बताती है कि भीया हाँ हाँ आप क्या हो आप इस तरीके से जमीनदार क्या है गलत तरीके से काम नहीं कर सकते अगर कुछ भी एक तरीके से tenant को हटाना है जमीन के अंदर से तो यहां पर civil court के पास में power है यानि के court करेगी ना कि यह जमीनदार तो एक तरीके से क्या है कि ये ना इसकी एक तरीके से जीत देखने को मिलते है इन हमारे किसानों की तो ये जो पबना है ना एक तरीके से क्या है आप ये देखोगे ये इंडिया का मैप हो गया तो ये इस्ट बंगाल की बात करी जा रहे है यानि कि आज का बंगलादेश के अ एक्यूब एक्क्वाइरिंग ऑक्यूपेंसी राइट यानिके मालिक बनने का राइट अंडर एक्ट टैन ओफ एटीन फिफ्टीन वोज वन ओफ दा मेंन कोज ऑफ अन्रेस्ट तो ठीक हो जाएगी सैकेंड कर रहा है लीगल रजिस्टेंस वास बन ओफ दा मेंन फॉर्मस ओफ इस्ट्रगल यानिके टैनेंट ने लीगली लड़ाई लड़ी ती यह भी ठीक हो जाएगी थर्ड कर रहा है दा अंड्रेस्ट वॉज एम्ड एट एबोलीशन ओफ जमीनदारी सिस्टम तो दोस्तों यह गलत हो जाएगी इनका कोई एम यह नहीं था कि जमीनद सुरेंदरनाथ बैनर जीं ऐए एक तरीके से क्या कि यह टेनेंट जी खेल कर रहे थे इनके revolution को आगे ले जाने के लिए तो सुरेंदरनाथ बैनर जी के साथ मैं और भी दो-चार एक तरीके से क्या है हमारे लोग थे तो यहां पर क्या है हमारी स्टेट्मेंट वन टू और फोट ठीक हो जाएगी यानिके हमारा आंसर इसमें सी हो जाएगा सो दोस्तों अभी के लिए इतना सो थैंक्यू गाई